बीते कारोबारी सप्ताह हमने खाद्य तेलों की कीमतों में गिरावट बनते देखी। सोयाबीन का वायदा बाजार पैंसठ सौ के घरों में खुला था और फिर इसमें बड़ी गिरावट देखी गई। मंडियों में भी सोयाबीन की आवकों का प्रेशर जारी है। किसान ओमिक्रॉन के डर से सोयाबीन की बिकवाली कर रहे हैं। पोल्ट्री की तरफ से सोयाबीन की डिमांड कुछ कम देखने को मिली है। पोल्ट्री इंडस्ट्री में बर्ड फ्लू ने दस्तक दे दी है, जिससे पोल्ट्री की तरफ से सोयाबीन की डिमांड में कमी देखने को मिली है और कीमतें नरमी की ओर देखने को मिली। सर्दियों में अक्सर पोल्ट्री की तरफ से सोयाबीन की डिमांड बढ़ जाती है, क्योंकि सर्दियों में अंडा और चिकन का सेवन ज़्यादा किया जाता है, जिससे पोल्ट्री वालों को मुर्गा और मुर्गियों की ज़्यादा सप्लाई भी रखनी पड़ती है और उन्हें खिलाने के लिए सोयाबीन भी। अगर पोल्ट्री इंडस्ट्री पर बर्ड फ्लू का संकट और बढ़ता है तो सोयाबीन की कीमतों में आने वाले दिनों में और गिरावट देखने को मिल सकती है। वहीं इस पर बाजार के जानकार केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया का कहना है कि अगर वायदा में सोयाबीन का बाजार चौंसठ सौ के नीचे जाता है तो नीचे में छह हज़ार से लेकर इकसठ सौ तक के स्तर देखने को मिल सकते हैं। हालांकि गिरावट ज़्यादा नहीं रहेगी। वहीं विदेशों में सप्लाई टाइट रहने के चलते घरेलू वायदा में सोयाबीन के भाव अजय केडिया के मुताबिक इस सप्ताह इकसठ सौ से लेकर छह हज़ार छह सौ तक के सीमित दायरे में कारोबार कर सकते हैं। Bureau report, Market Times T V.
आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुंचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।